दुनिया के 10 सबसे खतरनाक सांप नमस्कार दोस्तों टॉप 10 हिंदी के सवी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों हमारी प्रित्वी पर सांपों की कुल 2500 प्रजातियां मौजूद हैं जिसमें केवल 500 प्रजातियां जहरी ली हैं पर क्या आप दुनिया के सबसे खतरनाक सांपों के बारे में जानते हैं अगर आपका जवाब है नहीं तो बने रही है इस वीडियो में क्योंकि हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया के 10 सबसे खतरनाक सांपों के बारे में दोस्तों हम आज की ये वीडियो हमारे दर्शक आशीश और दुर्गेश के सुझाव पर लेकर आए हैं अगर आपका भी हमारे लिए कोई सुझाव है तो हमें कमेंड में जरूर बताएं ग्रीन मामबा जिमवाववे और दक्षिन अफ्रिका के तट के साथ भारी बारिश वाली जगहों में पाई जाते हैं इनका रंग हरा होता है जिसकी वजह से ये पेडों पर आसानी से छिफ जाते हैं और दिखाई भी नहीं देते ये साथ दुनिया के सबसे खतरनाक सापों में से एक हैं ये नाक येवल अपने खतरनाक जहर के कारण है बलकि खतरे के समय इसकी तेज हलचल के कारण भी है इनकी लंबाई 6-8 फीट तक हो सकती है ये साथ दिखने में चितने आकरशक लगते हैं उतने ही जहरीले और खतरनाक भी होते हैं दोस्तों अगर ये साथ आपको कहीं भी मिल जाएं तो जान बचा कर भागने में ही आपकी भलाई है नौ टाइगर स्नेक नौर्डन आस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला ये साथ टाइगर स्नेक के नाम से प्रसिद है जब मनुश्यों का रुख इसके आलाके में हुआ तो इसने मौजूदगी भी दर्ज करनी शुरू कर दी इनकी लंबाई तीन से पाँच फीट होती है ये ज्यादा तर दलदल और गीले इलाकों में पाए जाते हैं इन सापों का जहर जान लेवा होता है और ये बड़े ही कुस सेल में जास के होते हैं जो आसानी से किसी पर भी भमला करतेते हैं हलांकी इन्हें टाइगर्स ने कहते हैं पर इनका रंग बाग जैसा नहीं होता ये साप अस्ट्रेलिया और पापुआ न्यू गिनी में पाए जाते हैं ये जिसे भी काट ले उसका बच पाना लगभग नामुम्किन है दोस्तों ये एक बेहत शातिर और फुर्तीले शिकारी होते हैं पहले ही अपने शिकार का इंतिजार करते हैं और फिर एक जटके में उन्हें समाप कर देते हैं इनका रंग भूरा और हरा होता है जिसकी मदद से ही अपने आसपास के वातावरण में आसानी से छिप जाते हैं और किसी के नजर में आने से बच जाते हैं 7. पूर्वी भूरा साप पूर्वी भूरा साप किसानों के लिए एक फाइदमन जीव बनकर सामने आया है इनका खाना ज्यादा तर कीड़े और चुहे हैं नाम के अनुरूप पूर्वी भूरा सांफ भूरे रंका हो सकता है। इन सापों का अकार 3-4 फीट तक का होता है। सबसे बड़ा पूर्वी भूरा सांफ 6 फीट लंबा पाया जाता है। उनके सवार छोटे और उनके शरीर से अलग होते हैं। ये साप पूर्वी ऑस्ट्रेलिया और पापो और न्यूगिनी के कुछ हिस्सों में रहते हैं। इस दुनिया के दूसरा सबसे जहरीला सांफ है। जो उसे सताने वाले को बिलकुल भी माफ नहीं करता। 6. बैंडिट क्रेट स्नेक बैंडिट क्रेट, थाइलेंड और ताइवान और चीन के कई हिस्सों में पाई जाता है। ये साप काली और सफेध पट्टियों जैसा होता है। इसका अकार सामाने रूप से 3-5 फीट तक होता है, जो 6 फीट तक भी बढ़ सकता है। बैंडिट क्रेट के जहर में एक मजबूत नियूरो टॉक्सिन होता है, जो पीडित के खून में प्रवेश करने पर घातक हो सकता है। ये साम मुख्यरूब से नर्वक्षेत्रों और दलदल में पाई जाते हैं, और इनका आहार चोटे जानवर होते हैं। ये इन्साना से दूर रहना ही पसंद करते हैं, लेकिन अगर कोई इन्हें छेड़ता है, तो अपनी जान गवा बैठता है। पर अगर आप यू लजना चाहें, तो फिर आपको कौन बचा सकता है। दोस्तो अगर ये जानकारी आपको पसंदा रही है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अपना प्यार हम तक पहुँचाईए। दोस्तो ये एक अकेला साप नहीं है, बलकि नागों की एक चौकडी है जो भारती आईलेंड्स में पाई जाती है। इंसानों ने लगातार इन सापों के ख्षेतर पर हल चल की, जिससे कई सापों की मौतें हुई और ये भी कई मौतों के लिए जिम्मेदार हैं। सबसे ज्यादा लोगों को मारने वाले सांपों की बात करें तो इसके बाद सिर्फ रसील वाइपर, अरास्केल वाइपर और फिर भारतिय कोब्रा है उसका मुख कारण ये है कि कई स्थानों पर पाये जाते हैं इसलिए मानवों से इसके मुठ भेड की संभावना देख रहती है तर्सियो पैलो एक स्पैनिश शब्द है और ये दक्षन अमेरिका के नियो ट्रॉपिकल वर्शावन में स्थित एक शक्तिशाली वाइपर के लिए उप्योग होता है ये सांप अपने खतरनाक जहर, गुसेल, सुभाव और हर साल अपने द्वारा मारे जाने वाले लोगों की संख्या की वजह से दुनिया के सबसे खतरनाक सांपों में से एक बन गया है इनकी लंबाई तीन से साड़े पांच फीट तक होती है और ये एक सर्प काले और भूरे रंगे होते हैं चुभे इनका मुखे वोचन होते हैं और देक्शन अमेरिका में होने वाली सांप के कारण मौतों का एक ये मुख्य कारण है दो तटीय ताइपान तटीय ताइपान एक खदरनाक जहरीला सांप है जो इस सूची के ज्यादतर सांपों के दरहा मनुष्य के साथ सामना करने से बच्चता है जब तक की ज़रूरी ना हो ये लड़ते समय अपने बचाव के लिए हर कोशिश कर सकता है जो आपके लिए जानलेवा हो सकती है दोस्तों इनकी एक आश्चर्य चनक बात ये होती है कि कभी-कभी इनका सर आयताकार होता है और इन सापों की लंबाई 9 फीट तक हो सकती है ये साप अस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं और ज्यादादर सर्दियों के मौसम में देखे जाते हैं एक फ्लाक मामबा फ्लाक मामबा भूरे और काले साफ होते हैं वे अफ्रीकी महदवीप रहते हैं और उनके जहर, गती, चपल ताके कारण दुनिया का सबसे खतरनाक साम माना जाता है दोस्तों इनकी लंबाई वैसे तो 18 फीट तक बढ़ सकती है पर इनकी सामानी लंबाई 8 फीट होती है ये दुनिया के सबसे तेज सापों में से एक हैं जिनकी रफ्तार साड़े बारा मील प्रती घंटे तक होती है ये शर्मीले होते हैं और खत्रे से भागने की कोशिश करते हैं पर अगर खत्रा बड़ा हो तो ये पीछे नहीं हटते और इन्हें परिशान करने वालों को जान से हाथ धोना पड़ता है तो दोस्तों ये थे दुनिया के 10 सबसे जहरी ले साम हमारे चैनल पर ऐसे ही कई रोमांचक और मज़दार वीडियोस मौझूद हैं जिने आप चाह कर देख सकते हैं आपको इन सभी सामपों में से सबसे खतरनाक साब कौन सा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब भी कर दें धन्यवाद